नमस्कार, Lead India में आपका स्वागत है। कुछ लोगों का मानना है कि लव मैरिज अरेंज मैरिज से बेहतर है, क्योंकि इनमें दोनों ही एक दूसरे को पहले से जानते हैं, इसीलिए लव मैरिज कपल को लड़ाई झगड़ों का सामना नहीं करना पड़ता। लेकिन कई बड़ी ऐसी लव स्टोरीज हैं जिनकी लव मैरिज ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाई। इनमें पहला नाम है Malaika Arora Arbaaz Khan. Malaika Arora और अरबाज खान बॉलीवुड के परफेक्ट कपल हुआ करते थे। ऐसे में जब उनके अलग होने की बात सामने आई तो सवाल उठा कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि इतने परफेक्ट कपल्स का भी रिश्ता टूट गया। लेकिन जब बात सामने आई कि अरबाज के जुआ खेलने की आदत के कारण और फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से दोनों का रिश्ता बिगड़ा, तो यह बात उन लोगों के लिए एक सीख बनी जिन्हें लगता था कि पहले से पार्टनर की आदतें जान लें तो रिश्ते लंबे समय तक चलते हैं। दूसरा नाम है hrithik roshan और सुजैन। बॉलीवुड के सबसे खूबसूरत कपल hrithik roshan और सुजैन की तलाक की खबरें सामने आई तो उनके फैंस दुखी हो गए। अपने एक इंटरव्यू में सुजैन खान ने तलाक की खबरों पर बात करते हुए कहा था, मैं और ऋतिक जिंदगी के ऐसे लेवल पर पहुँच गए थे जहाँ हम दोनों को ही तय करना था कि अब साथ रहना मुश्किल है या नहीं। ये उन लोगों के लिए एक बड़ा सबक है जो कहते हैं कि अपनी पसंद के पार्टनर से शादी करने पर कोई परेशानी नहीं होती। सुजैन और ऋतिक करीबन तेरह सालों से भी ज़्यादा तक प्रेम और शादी के बंधन में बंधे रहे थे। अगला नाम है saif ali khan और amrita singh. saif ali khan और amrita singh के रिश्ते की सच्चाई किसी से छिपी नहीं है। अमृता और सैफ की ज़िंदगी में प्यार, ग्लैमर और समझदारी होने के बाद भी इनका रिश्ता पति पत्नी और वो के चक्कर में फंसकर टूट गया था। ऐसे में जिन लोगों का कहना है कि अगर अपनी पसंद के पार्टनर से शादी हो जाए तो धोखे की उम्मीद कम रहती है, वो गलत हो गई। अगला नाम है करिश्मा कपूर और संजय अग्रवाल का। करिश्मा कपूर का रिश्ता अभिषेक बच्चन से टूटने के बाद करिश्मा ने अपने दोस्त संजय अग्रवाल से शादी कर ली, लेकिन कुछ सालों बाद करिश्मा ने अपने तलाक के बारे में सनसनीखेज खुलासा किया। उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि संजय ने सुहागरात के दिन ही उनका अपने एक दोस्त के साथ सौदा कर दिया था और उन्हें उसके साथ रात बिताने पर मजबूर किया था, लेकिन करिश्मा ने यह बात नहीं मानी और उसी दिन पति ने उन पर हाथ उठा दिया था। उसके बाद उन पर अत्याचारों का सिलसिला बढ़ता गया। दो बेटियों के जन्म के बाद करिश्मा ने तलाक लेने का फैसला किया। इससे यह सीख मिलती है कि दोस्त भी गलत पति साबित हो सकता है और अगर आपके खिलाफ कुछ गलत हो तो उसे पहले स्टेप पर ही रोक देना चाहिए, वरना अन्याय सहने वाला भी बराबर का अपराधी होता है।
SHWETA TIWARI और अभिनव कोहली। टीवी एक्ट्रेस श्वेता तिवारी ने अपने दूसरे पति से शादी टूटने को लेकर खुलकर बात की। दरअसल श्वेता तिवारी और अभिनव कोहली के बीच पिछले कुछ दिनों से काफी विवाद बढ़ गया है। लोग इस बात से भी हैरान हुए क्योंकि उन्होंने पहले पति राजा चौधरी के खिलाफ भी घरेलू हिंसा का केस दर्ज कराया था। श्वेता और राजा ने उन्नीस सौ अठानवे में शादी की थी, जो 2007 में टूट गई थी। इस बात से हमें ये भी पता चलता है कि अपने पार्टनर का बैकग्राउंड और उसका किसी इंसान और महिला के प्रति व्यवहार देखकर ही अपनी ज़िंदगी का इतना अहम फैसला लेना चाहिए। तो ये थे बड़े-बड़े लव celebrities की कहानी जो किस वजह से टूटी वो हमने आपको बताई। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।